नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Job Luck पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे PTET Counselling 2020 के बारे में। जहां दोस्तों बीएड दो वर्षीय पाठ्यक्रम के लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया ऑनगोइंग है और यहां पर जो स्टेप चल रहा है वो कॉलेज अलॉटमेंट का, साथ ही एडमिशन कंफर्म का, साथ ही apply upword movement का। और इसी बीच फ्रेंड्स एक बहुत ही बड़ी अलर्ट न्यूज़ कि आज इसके लिए आपकी अंतिम तिथि यानी लास्ट डेट है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने कि आज PTET Counselling 2020 की शुल्क जमा करवाने की लास्ट डेट है। अगर आप आज की डेट में शुल्क जमा नहीं करवाते हैं तो आप काउंसलिंग की आगे की प्रोसेस का हिस्सा नहीं बन सकते। जैसा कि फ्रेंड्स आप यहाँ पे इंडेक्स में देख सकते हैं साफ और स्पष्ट कि आज आपकी 10/12/2020 यानी 10 दिसंबर 2020 इसकी शुल्क जमा करवाने की साथ ही डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की लास्ट डेट रखी गई है। इसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं कि क्या सर ये डेट बढ़ेगी, तो फ्रेंड्स मेरा ये कहना है जी हाँ, 99% आपकी ये डेट बढ़ेगी, लेकिन तभी बढ़ेगी जब आपको फ्रेंड्स एकदम प्रॉपरली कोई डॉक्यूमेंट नहीं मिला है या फिर आपके कॉलेज के फाइनल का रिजल्ट नहीं आया है। अगर आपको कोई अन्य दिक्कत है कि भाई फाइनेंशियल कोई प्रॉब्लम है या ऐसा कुछ है तो प्लीज़ अरेंज कीजिए उसको और काउंसलिंग के लिए आज ही अपना शुल्क जमा करवाएं और डॉक्यूमेंट्स अपलोड करें और काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करें, अन्यथा फ्रेंड्स आपके लिए यहाँ पर कुछ नुकसान हो सकता है। और हाँ फ्रेंड्स, अभी ये जो डेट बढ़ेगी ये मैंने आपको कहा है ना, इस बार के लिए यहाँ पे आपके लिए ये 3 दिन नहीं बढ़ेगी, लेकिन 1-2 दिन के लिए ये निश्चित रूप से बढ़ेगी। देखते हैं क्या होता है। जो भी होगा आज शाम तक मैं आपको वीडियो के माध्यम से अलर्ट कर दूंगा। Then friends उसके बाद कर लेते हैं आगे के शेड्यूल की कुछ बात। तो फ्रेंड्स यहाँ पे 10 दिसंबर 2020 आपके शुल्क जमा करवाने की लास्ट डेट है और साथ ही साथ कॉलेज में कॉल कर उनसे यहाँ पर वेरिफिकेशन के लिए कहना और साथ ही उनको कहना कि सर मैंने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिए, इसके ऑनलाइन रिपोर्टिंग की लास्ट डेट 11 दिसंबर 2020 है। कॉलेज में कॉल करना अनिवार्य नहीं है, कई सारी कॉलेजेस बिना कॉल किए ही एडमिशन को कंफर्म कर रही हैं, जिससे कि आपके एडमिशन check Admission status में आपकी प्रोविजनल एडमिशन स्लिप शो हो रही है। अगर आपको प्रोविजनल स्लिप शो हो रही है तो that's mean आपका एडमिशन उस कॉलेज में कंफर्म हो चुका है, आपको आगे कुछ भी नहीं करना है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आपकी एडमिशन प्रोविजनल स्लिप शो नहीं हो रही है तो आप अपने संबंधित कॉलेज को कहें कि सर प्लीज़ जल्दी से जल्दी मेरा डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई कर मेरा एडमिशन कंफर्म करें, ताकि आप यहाँ पर बिल्कुल निश्चिंत हो सकें उस एडमिशन को लेकर। Then friends apply upward movement यानी अपवर्ड मूवमेंट करवाने के लिए आपके लास्ट डेट 12 दिसंबर 2020 रखी गई है, यानी 12 तारीख तक आप यहां पर अपवर्ड मूवमेंट करवा सकते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स डायरेक्टली 13 को कुछ नहीं, 14 दिसंबर 2020 को आपके यहां पर अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट भी आएगा और साथ ही साथ सेकंड काउंसलिंग यानी फर्स्ट वेटिंग लिस्ट की भी यहाँ पे सूचना दी जाएगी, जिनको कॉलेज नहीं मिला है उनको भी।
अब भाई आपको एक बात और यहाँ पे क्लियर कर दूं कि कोई दिक्कत नहीं है, अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट और उसी के साथ आपकी फर्स्ट वेटिंग लिस्ट, आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपली इसी टू ईयर के सेक्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। 14 दिसंबर 2020 को भी यहाँ पर आपको Print Allotment Letter का लिंक देखने को मिलेगा। सिंपली आपको इसी पर क्लिक करना है। क्या सर इसी पर क्लिक करना है? जिनको अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट देखना है वो भी यहीं से देखेंगे और साथ ही वेटिंग लिस्ट वाले विद्यार्थी भी इसी पर क्लिक करेंगे और यहीं पर डिटेल्स फिल कर अपनी संबंधित कॉलेज को देखेंगे। तो फ्रेंड्स आप ये भी कह सकते हो कि सर अभी तो ये लिंक यहीं पे है, तो हमें कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे अपडेट हो चुका है, यानी अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट भी आ चुका है और वेटिंग लिस्ट वालों का रिजल्ट भी आ चुका है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि अगर आपकी ये लास्ट डेट 10 दिसंबर 2020 नहीं बढ़ती है तो आज की डेट में इसे वहां से रिमूव कर दिया जाएगा, वहां पे कुछ नहीं रहेगा और उसके बाद डायरेक्टली वो 14 दिसंबर 2020 को ही आएगा। लेकिन इसके परसेंटेज 10% है, इसके चांसेस की आज इसकी लास्ट डेट हो 99% आपके यहाँ पर इसकी लास्ट डेट बढ़ेगी। Then friends बात करते हैं आपकी प्रथम काउंसलिंग के cut off की। तो फ्रेंड्स इसके लिए यहाँ पे ऐसा कोई बंदा या फिर कोई ई मित्र या फिर कोई यूट्यूबर आपको ये बोलता है कि आपको वो बिल्कुल कंफर्म यहाँ पे इसकी cut off बता देगा, तो फ्रेंड्स ऐसा हो ही नहीं सकता है, because आपके जितने नंबर आए हैं किसी न किसी के उतने के उतने नंबर आए होंगे, लेकिन उसको कॉलेज आवंटित हुआ होगा, आपको कॉलेज नहीं आवंटित हुआ होगा। वो दो कंडीशन में होता है। पहली कंडीशन ये हो सकती है कि आपकी कैटेगरी और उस सामने वाले कैटेगरी अलग-अलग है, मीन्स आपकी मान लीजिए एक जनरल कैटेगरी है और दूसरी बात उसकी कैटेगरी ओबीसी है, तो सिंपल सी बात है कि ओबीसी वाले को सीट मिलेगी, जनरल वाले को नहीं। या फिर मान लीजिए कि आपकी कैटेगरी ओबीसी है और सामने वाले की एससी या एसटी है, तो इसमें भी आप समझ सकते हैं। दूसरी फ्रेंड्स ये बात होती है कि आपने मान लीजिए कि 10 ही कॉलेज भरे थे और उसने ऑल राजस्थान किया था, तो ये तो गाना मैं कब से गा रहा हूँ कि भाई जितना ज़्यादा विकल्प देते हो उतनी ही ज़्यादा संभावनाएं होती है आपको कॉलेज मिलने की। और एक बार फर्स्ट काउंसलिंग में आपको जो कॉलेज मिल जाती है उसको 90% आप चेंज कर सकते हो अपवर्ड मूवमेंट के द्वारा, क्योंकि फर्स्ट काउंसलिंग में अपवर्ड मूवमेंट का बहुत ज़्यादा यहाँ पे हलचल रहती है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे मैं ये कह सकता हूँ कि जी हाँ, मैं आपको फर्स्ट काउंसलिंग की बिल्कुल सही और सटीक cut off दिखाने जा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स कैसे, इस बारे में बात करेंगे और उसी के साथ सेकंड काउंसलिंग की क्या संभावित cut off रहेगी इस बारे में भी बात करेंगे आज की इस वीडियो में। उससे पहले फ्रेंड्स अभी तक आपने इस वीडियो को देखा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। भाई चैनल को सपोर्ट कीजिए, सपोर्ट की बहुत आवश्यकता है। आप लाइक नहीं करते हो वही कमी है। यहाँ तक ये भी कमेंट्स मैंने पढ़े हैं कि सर आपकी वीडियोस पर कमेंट्स भरपूर आते हैं, यानी कमेंट्स कितने 800 और लाइक्स कितने 200, यूं कई करो डप्पा।
तो भाई लाइक्स में कंजूसी मत कीजिए, वीडियोस में मैं कंजूसी नहीं कर रहा हूं, आप खुद देख रहे हैं। तो फ्रेंड्स अपन थे cut off पर, और cut off को देखने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपली इस पेज पर आना है। जी हाँ दोस्तों, Job luck के इस पेज पर आना है, यानी चैनल को ओपन करना है। सबसे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और पास में स्थित बेल आइकन को प्रेस करना है। और उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे चैनल की कम्युनिटी को देख रहे हैं, इस कम्युनिटी टैब पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने एक पोस्ट डाल रखी है जिसमें मैंने लिख रखा है कि अगर आपको कॉलेज आवंटित नहीं हुआ है तो आपकी कैटेगरी, जेंडर तथा विषय कमेंट में लिखे। तो इस पोस्ट की कमेंट्स आपको यहाँ पर देखने हैं। जैसे ही आप यहाँ पे कमेंट्स देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि भाई आपकी जो भी कैटेगरी है और आपके जो भी नंबर हैं और साथ ही साथ आपका जो भी जेंडर है उसके सिमिलर किसी के यहाँ पर कॉलेज नहीं मिला है क्या। और उसी के साथ फ्रेंड्स मैंने एक और पोस्ट यहाँ पे अपलोड कर रखा है, उसमें मैंने यहाँ पे पूछा है कि आपके कितने अंक हैं जब आपको यहाँ पे कॉलेज मिला। तो इस पोस्ट के अंतर्गत आपको संबंधित विद्यार्थी की नंबर, साथ ही उसकी कैटेगरी, साथ ही उसका सब्जेक्ट देखने को मिल जाएगा। तो आप वहां पर जाकर देख सकते हैं कि भाई आपकी कैटेगरी के बंदे या बंदी को कितने नंबर पर कॉलेज नहीं मिला है और साथ ही आपकी कैटेगरी के बंदे या बंदी को कितने नंबर पर कॉलेज मिला है। एक बात मैं यहाँ पर क्लियर कर दूं, हो सकता है कि आपके सिमिलर नंबर में भी यहाँ पे कॉलेज आवंटित हुआ हो। उसका रीज़न यही है कि भाई कैटेगरी भले ही सेम हो, आपने यहाँ पर विकल्प कम दिए होंगे और उस सामने वाले ने विकल्प ज़्यादा दिए होंगे। तो जाओ देखो कम्युनिटी में उस पोस्ट को, उसकी कमेंट्स को, साथ ही अपना भी वहां पे कमेंट्स लिखो। उसके बाद फ्रेंड्स अंत में यहाँ पे एक बात और करनी है। अब भी यहाँ पे एक सवाल बच रहा है, बच क्या रहा है, मैंने बार बार उसको कई सारी वीडियोस में बता दिया, लेकिन फिर भी पूछा जा रहा है तो मैं जवाब दे दूं, क्या अब मैं ऑल राजस्थान कर सकता हूं, यानी क्या मैं अपनी college choice को एडिट कर सकता हूं? तो सॉरी फ्रेंड्स, पर इसका जवाब है नहीं। जी नहीं, आप college choice में किसी भी प्रकार से परिवर्तन नहीं कर सकते। विद प्रूफ मैं आपको दिखा रहा हूं। जब आपने यहाँ पे कॉलेज विकल्प दिए थे तो नीचे यहाँ पे एनीवेयर इन राजस्थान का ऑप्शन था और इसके नीचे यहाँ पे रेड कलर की लाइन में देखने को मिल रहा था कि आपको यहाँ पे कॉलेज विकल्प भरने का एक ही बार मौका दिया जा रहा है। तो आप अच्छे से इसको समझ कर भरें। और उसी के पेज पर फ्रेंड्स आपको यहाँ पर यह भी देखने को मिला होगा, महाविद्यालय विकल्प भरने हेतु एक ही अवसर दिया जाएगा, यानी फाइनली वो एक ही अवसर था। आपके द्वारा भरे गए महाविद्यालय विकल्पों के आधार पर आगामी प्रथम, द्वितीय तथा अन्य काउंसलिंग की जाएगी। यानी फ्रेंड्स साफ और स्पष्ट है कि भाई आपके ये जो वेटिंग लिस्ट आ रही है वही आपके यहाँ पे सेकंड काउंसलिंग है और उसके बाद आगे और वेटिंग लिस्ट आती है तो वो आपके थर्ड काउंसलिंग होगी और उसका आधार आपके वही महाविद्यालय विकल्प वाला होगा, उसमें आप किसी भी प्रकार से एडिट नहीं कर सकते, आपने ये पढ़ा होगा।
और यहाँ पे ये भी लिखा था कि आपको यहाँ पे अधिक से अधिक विकल्प देने हैं, और ये अधिक से अधिक वाला तो आपको मैं बहुत बार बता चुका हूँ कि भाई टेंशन नहीं लेनी है कि आपको कहीं और कॉलेज मिल जाएगा, टेंशन ये लेनी है कि अगर कॉलेज नहीं मिला तो हम क्या करेंगे। लेकिन आपने मेरी एक नहीं सुनी। वेल फ्रेंड्स, मैं भी चाहता हूं कि आपको कॉलेज ज़रूर से ज़रूर आवंटित हो और उसी के साथ आपका यहाँ पे एडमिशन भी कंफर्म हो। लेकिन फ्रेंड्स ये आपके लक पर भी डिपेंड करता है। बाकी फ्रेंड्स ऐसा इतना कुछ भी नहीं है। देखिए आज आपके फ्रेंड्स यहाँ पे बीएड कर रहे हैं, कल आप भी कर लेंगे, चिंता ना कीजिए। अगली बार अच्छे से ध्यान रखना इस बात का। और वैसे भी रीट की अभी वैकेंसी जो आ रही है उसमें अगर आप बीएड कर भी लेते हैं इस ईयर तो आप पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, क्योंकि आप फर्स्ट ईयर में होंगे और रीट आके निकल जाएगी। और अगली जो वैकेंसी रीट की आएगी वो शायद और शायद दो हज़ार तेईस चौबीस में आएगी, तब तक आपकी बीएड कंप्लीट हो चुकी होगी। जो अभी कर रहे हैं उनकी भी और जो अगले साल करेंगे उनकी भी। उसके बाद फ्रेंड्स एक और यहाँ पे मैं आपका डाउट क्लियर कर दूं इस वीडियो में जाते जाते कि अगर आप बीएड कर रहे हैं, अगर आपने पीजी नहीं कर रखा है तो आप पीजी कर सकते हैं बीएड के साथ प्राइवेट, ये एकदम मान्य है, कोई दिक्कत नहीं है। बीएड एक रेगुलर कोर्स है और उसके साथ आप कोई भी प्राइवेट कोर्स कर सकते हैं और निश्चित रूप से मान के चलिए कि वो आपके लिए बिल्कुल वैलिड रहेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। भाई दो साल आप बीएड करोगे, इसमें ऐसा कुछ है ही नहीं जो आपको पढ़ना चाहिए, तो उसके साथ आप यहाँ पे पीजी करो अपना कंप्लीट, जिससे कि आपको यहाँ पर आगे फ़ायदा हो सके जल्दी से जल्दी। तो I hope friends आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कीजिए। और साथ ही साथ ये भी चैनल के कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप मेरी वीडियोस किस डिस्ट्रिक्ट से देखते हैं, ताकि मुझे पता चल सके कि भाई Job Luck कहां तक चला गया है। बाकी फ्रेंड्स थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।